नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
देश में बढ़ते कोरोना संक्रमण के बीच रेलवे 12 सितंबर से 40 जोड़ी नई स्पेशल ट्रेन का परिचालन शुरू करेगा। इसकी जानकारी रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष विनोद कुमार यादव ने दी है। उन्होंने बताया कि नई 40 जोड़ी स्पेशल ट्रेनों के लिए 10 सितंबर से रिजर्वेशन शुरू कर दिया जाएगा। अध्यक्ष विनोद कुमार यादव ने बताया कि अभी अभी विशेष ट्रेनों के परिचालन की निगरानी की जाएगी और जहां भी ट्रेन की मांग होगी या लंबी प्रतीक्षा सूची होगी, वहां क्लोन ट्रेन चलाए जाएंगे। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार पिछले 24 घंटे के दौरान झारखंड में मानसून कमजोर रहा है। राज्य के कुछ जिलों में हल्की बूंदाबांदी हुई है। बता दें कि पिछले 24 घंटे के दौरान राज्य में सबसे ज़्यादा बारिश लातेहार में 2.2 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई है। मौसम विभाग के अनुसार रविवार से राज्य में एक बार फिर से मानसून सक्रिय होने की संभावना है। मौसम विभाग ने रांची, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी, रामगढ़, पलामू, गढ़वा और चतरा में बारिश के साथ वज्रपात की संभावना जताई है। इसे देखते हुए मौसम विभाग ने येलो अलर्ट भी जारी किया है। सीबीएसई ने शुक्रवार को दसवीं और बारहवीं कक्षा की कंपार्टमेंट परीक्षाओं की तारीखों का ऐलान कर दिया है। ये परीक्षाएं 22 से 29 सितंबर के बीच आयोजित होगी। बता दें कि इस वर्ष दसवीं में एक लाख पचास हज़ार एक सौ अंठानवे व बारहवीं कक्षा में सतासी हज़ार छः सौ इक्यावन छात्रों की कंपार्टमेंट आई है। झारखंड में सत्रह सौ चौवन नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो रांची से छः सौ छप्पन, पूर्वी सिंहभूम दो सौ अड़तालीस, धनबाद एक सौ पच्चीस, गिरिडीह सैंतालीस, बोकारो एक सौ सोलह, रामगढ़ चालीस, हजारीबाग ग्यारह, पलामू चौवालीस, पश्चिमी सिंहभूम एक सौ चौंसठ, कोडरमा अट्ठाईस, देवघर उनतीस, सरायकेला तिहत्तर, गढ़वा सोलह, सिमडेगा पाँच, लातेहार छियालीस, गुमला सत्ताईस, साहेबगंज बारह, गोड्डा बीस, खूंटी तेरह, चतरा दो, लोहरदगा तेरह, दुमका पंद्रह, पाकुड़ तीन, जामताड़ा से पाँच मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या उनचास हज़ार सात सौ संतानवे है, जबकि चौंतीस हज़ार तीन सौ तीस लोग स्वस्थ हुए और चार सौ बासठ की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या इकतालीस लाख दस हज़ार आठ सौ उनचालीस है, जबकि इकतीस लाख सतहत्तर हज़ार छः सौ तिहत्तर लोग स्वस्थ हुए और सत्तर हज़ार छः सौ उनासी की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस नब्बे हज़ार छः सौ मिले हैं। राज्य में सात की मृत्यु हुई है, जो जमशेदपुर से चार, दुमका, कोडरमा और रांची से एक एक की मौत हुई है। शनिवार को बाईस सौ सतासी मरीज स्वस्थ हुए हैं, जो अपने आप में एक रिकॉर्ड दर्ज है। एक्टिव केस इस प्रकार हैं: रांची चार हज़ार पाँच, पूर्वी सिंहभूम छब्बीस सौ पाँच, रामगढ़ आठ सौ सात, बोकारो सात सौ सतासी, हजारीबाग बासठ, कोडरमा छः सौ संतानवे, सरायकेला छः सौ चालीस, धनबाद पाँच सौ दस, पश्चिमी सिंहभूम चार सौ इक्यानवे, गिरिडीह तीन सौ नवासी, लातेहार तीन सौ साठ, साहेबगंज तीन सौ छः, पलामू तीन सौ संतावन, खूंटी तीन सौ इक्कीस, गुमला तीन सौ सोलह, चतरा दो सौ बासठ, गढ़वा दो सौ पैंतालीस, सिमडेगा दो सौ तीस, दुमका दो सौ ग्यारह, लोहरदगा एक सौ नवासी, गोड्डा एक सौ तिरपन, जामताड़ा एक सौ सैंतालीस, देवघर एक सौ बारह, पाकुड़ एक सौ आठ मरीज फिलहाल एक्टिव हैं।
मुख्यमंत्री ने होम आइसोलेशन वाले लोगों को ऑक्सीमीटर देने की घोषणा की। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren ने दिल्ली के अरविंद केजरीवाल सरकार की तर्ज पर होम आइसोलेशन में रहने वाले कोरोना से संक्रमित लोगों के लिए ऑक्सीमीटर की व्यवस्था करेंगे। मुख्यमंत्री ने शनिवार को ट्वीट करके यह जानकारी दी है। ऑक्सीमीटर एक महत्वपूर्ण उपकरण है जो कोरोना से संक्रमित मरीजों को काफ़ी मदद करता है। बता दें कि अमेजन और फ्लिपकार्ट जैसी ई कॉमर्स कंपनियाँ 400 से लेकर तीन हज़ार रुपये तक ऑक्सीमीटर बेच रही है। पचपन घंटे तक रेल चक्का जाम के बाद टाना भक्तों को मुख्यमंत्री ने किया वादा। झारखंड में पचपन घंटा तक रेल चक्का जाम करके आर्थिक नाकेबंदी का ऐलान करने वाले टाना भगत शनिवार को राजधानी रांची में hemant Soren से मिले। लातेहार के विधायक बैद्यनाथ राम के साथ टाना भगत का एक प्रतिनिधिमंडल रांची पहुँचा था। मुख्यमंत्री आवास पर सीएम hemant Soren के साथ उनकी बैठक हुई। मुख्यमंत्री ने उन्हें आश्वासन दिया है कि उनकी मांगों पर विचार किया जाएगा। पच्चीस सौ सहायक पुलिसकर्मियों का आंदोलन शुरू। झारखंड में तैनात पच्चीस सौ सहायक पुलिसकर्मियों ने आंदोलन शुरू कर दिया है। पहले चरण में चार से छह सितंबर तक पूरे राज्य में काला बीड़ा लगाकर ड्यूटी करेंगे। दूसरे चरण में आठ से चौदह सितंबर तक सामूहिक अवकाश पर रहेंगे। इसके बाद भी मांगे पूरी नहीं हुई तो राज्य में तैनात सभी सहायक पुलिसकर्मी अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चले जाएँगे। मैट्रिक इंटर की परीक्षाएँ फरवरी में, सिलेबस में 45 प्रतिशत तक कटौती। कोरोना वायरस के संक्रमण की वजह से झारखंड में अब तक स्कूल कॉलेज नहीं खुले हैं। इसकी वजह से बच्चों की पढ़ाई बाधित है। हालाँकि ऑनलाइन कक्षाएँ चल रही है, लेकिन इसका लाभ सभी बच्चों को नहीं मिल पा रहा है। इसलिए सरकार ने फरवरी में आयोजित होने वाली मैट्रिक और इंटर की परीक्षाओं को देखते हुए इन कक्षाओं के सिलेबस में 45 प्रतिशत कटौती करने का फैसला किया है। पाठ्यक्रमों को 45 फ़ीसदी तक छोटा कर दिया गया है। जल्द ही इसकी घोषणा की जाएगी। रांची सिकंदराबाद एक्सप्रेस 12 सितंबर से शुरू। कोरोना वायरस के संक्रमण की वजह से उत्पन्न संकट के बीच बिहार और झारखंड में फंसे लोग अब अपने गाँव जा सकेंगे। भारतीय रेलवे ने 40 जोड़ी ट्रेनें चलाने का फैसला किया है। इसमें दरभंगा सिकंदराबाद ट्रेन भी सम्मिलित है। ये ट्रेनें 12 सितंबर से शुरू हो जाएँगी। दरभंगा जाने और दरभंगा से आने वाली ट्रेन के लिए टिकट बुकिंग 10 सितंबर से शुरू हो जाएँगे। बता दें कि 12 सितंबर से अस्सी नई स्पेशल ट्रेनें चलाने का फैसला लिया गया है, जिसमें झारखंड को दो ट्रेनें मिली है। इसमें अगरतला, देवघर व धनबाद फिरोजपुर ट्रेन सम्मिलित हैं। रेलवे भर्ती प्रक्रिया 15 दिसंबर से किया जाएगा शुरू। पीयूष गोयल। देश के बेरोजगार युवाओं की चिंता को ध्यान में रखते हुए केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने ट्वीट कर कहा है कि रेलवे में विभिन्न पदों की सभी तीन श्रेणियों के लिए भर्ती प्रक्रिया की आवेदनों की जाँच पूर्ण की जा चुकी है। विभिन्न पदों पर भर्ती के लिए परीक्षाओं का आयोजन 15 दिसंबर से शुरू किया जाएगा।
शिक्षक अपने गृह जिला में ही पदस्थापित होंगे मंत्री। शिक्षक दिवस पर शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने ऐलान किया है कि शिक्षकों को अपने गृह जिला में ही पदस्थापित करने का मौका देंगे। इससे गृह जिला में रहकर अब अपने प्रखंड के सरकारी स्कूलों के छात्र व छात्राओं को बेहतर शिक्षा दे सकेंगे। श्रम मंत्री दो दिवसीय दौरा पर पहुँचे चतरा। राज्य के श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण मंत्री सत्यानंद भोक्ता दो दिवसीय दौरा पर रांची से आने के क्रम में अपने चतरा विधानसभा क्षेत्र के सदर प्रखंड के होलमा गड्ढा मैदान में फुटबॉल टूर्नामेंट मैच का उद्घाटन किया। श्रम मंत्री ने सभी खिलाड़ियों को मास्क, फुटबॉल व टी शर्ट देकर सम्मानित किया। पलामू लौटे श्रमिकों में छब्बीस हजार छः सौ सत्तावन प्रवासी श्रमिक स्किल्ड। पलामू उपायुक्त शशि रंजन की अध्यक्षता में प्रवासी मजदूरों को कौशलवार रोजगार उपलब्ध कराने से संबंधित बैठक संपन्न हुई। बैठक में उपायुक्त ने बताया कि पलामू जिला में बाहर से आए अड़तीस हजार दो सौ उनचास मजदूरों का डाटाबेस तैयार किया जा चुका है। इसमें ग्यारह हजार पाँच सौ बानवे प्रवासी अनस्किल्ड हैं तथा शेष स्किल्ड मजदूर हैं। संक्रमितों के इलाज के लिए बेड की संख्या पाँच हजार करने की तैयारी में प्रशासन। रांची उपायुक्त छवि रंजन ने कोरोना संक्रमण की रोकथाम के लिए गठित विभिन्न कोषांगों के कार्यों की शनिवार को समीक्षा की। बैठक में कोरोना संक्रमित मरीजों के लिए बेड बढ़ाने को लेकर चर्चा हुई। उपायुक्त ने जिला के संबंधित पदाधिकारियों को पाँच हजार बेड की तैयारी करने का निर्देश दिया है। संक्रमण की औसत वृद्धि में तीसरे स्थान पर झारखंड। कोरोना की औसत वृद्धि के मामले में झारखंड तीसरे स्थान पर पहुँच गया है। पिछले एक सप्ताह में नए कोरोना संक्रमितों की संख्या में औसत वृद्धि छत्तीसगढ़ तथा त्रिपुरा के बाद सबसे अधिक झारखंड में दर्ज की गई है। यह झारखंड के लिए चिंता की बात है। बता दें कि झारखंड में कोरोना संक्रमण की औसत वृद्धि दर 28 अगस्त से 4 सितंबर के बीच चार दशमलव दो फीसदी रही। वाहनों पर नेम प्लेट लगाने पर सरकार से कोर्ट ने मांगा जवाब। राज्य में वाहनों पर beacon light, name plate, board और बम्पर लगाने के खिलाफ दायर जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए शुक्रवार को हाई कोर्ट ने सरकार से जवाब तलब किया है। बता दें कि जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए chief justice doctor Ravi Ranjan और जस्टिस एस के द्विवेदी की अदालत ने 9 अक्टूबर तक जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया है। आपको बता दें कि याचिका में कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट ने वाहनों पर बीकन लाइट, नेम प्लेट और बम्पर लगाने पर रोक लगाई है, लेकिन राज्य में इन नियमों का पालन नहीं किया जा रहा है। सीएम और निशिकांत दुबे शिकायतवाद पर सात को सुनवाई, सौ करोड़ मानहानि का दावा। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren के शिकायतवाद पर रांची सिविल कोर्ट में सुनवाई टल गई है। मुख्यमंत्री hemant Soren ने गोड्डा से भाजपा सांसद निशिकांत दुबे के खिलाफ शिकायतवाद दाखिल किया है। अब इस मामले में सुनवाई सात सितंबर को होगी। बता दें कि सोशल मीडिया पर अनर्गल टिप्पणी को लेकर निशिकांत दुबे के साथ फेसबुक और ट्विटर को भी आरोपित बनाया है।
सीएम
ने तीनों आरोपियों के खिलाफ सौ सौ करोड़ रुपए मानहानि का दावा किया है।
झारखंड कैबिनेट की बैठक 8 सितंबर को लिए जाएँगे कई निर्णय। राज्य कैबिनेट की बैठक 8 सितंबर को निर्धारित की गई है। मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग ने इस संबंध में सूचना जारी करते हुए बताया है कि बैठक मंत्रालय भवन में शाम चार बजे से होगी। कैबिनेट की पिछली बैठक में एक दर्जन प्रस्ताव विचार के लिए नहीं लाए जा सके थे, इन पर भी इस बैठक में चर्चा होगी। पाकुड़ उपायुक्त ने मनरेगा योजनाओं को लेकर बैठक की। पाकुड़ डीसी कुलदीप चौधरी ने शनिवार को प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण एवं मनरेगा के तहत संचालित योजनाओं की प्रगति कार्य की समीक्षा की। मौके पर डीडीसी अनमोल कुमार सिंह, डीआरडीए निदेशक राधेश्याम प्रसाद आदि उपस्थित थे। उन्होंने वित्तीय वर्ष सोलह सत्रह, अठारह उन्नीस, उन्नीस बीस की समीक्षा की। झारखंड हाई कोर्ट को पेपरलेस बनाने की कवायद शुरू। झारखंड हाई कोर्ट को पेपरलेस बनाने की कवायद शुरू कर दी गई है। इसके तहत सभी मामलों की डिजिटल सुनवाई की जाएगी। प्रार्थी की ओर से दायर याचिका, प्रतिवादी का जवाब और सभी दस्तावेज डिजिटल मोड में फाइल होंगे। सभी की स्कैन कॉपी जजों के लैपटॉप में रहेंगे और लैपटॉप से ही सभी दस्तावेजों को जज देखेंगे।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें। आप कमेंट में अपना सुझाव दे सकते हैं। Thank you.